व्हाट्सएप मैसेज को ऑटोमेटिकली कैसे डिलीट करें दोस्तों। अगर मान लो व्हाट्सएप के थ्रू आप रोज़ किसी एक चैट से बात करते हो और बात करने के बाद उस चैट से सभी मैसेज को कर देते हो एक एक करके डिलीट, और डिलीट करने के बाद अपना जो काम है वो हो जाता है कंप्लीट। लेकिन गाइस कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि आप उस चैट से बात तो करते हो लेकिन मैसेज को डिलीट करना भूल जाते हो और आपको बाद में भी याद नहीं आता है कि आपको उस चैट से मैसेज को डिलीट करना था। तो ऐसे में आप उस चैट के अंदर ऑटोमेटिकली डिलीट मैसेज को ऑन करके रख सकते हो। आज की इस वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा व्हाट्सएप के अंदर किसी भी एक पार्टिकुलर चैट में किस तरह से ऑटोमेटिकली डिलीट मैसेज को ऑन करके रखना है। सो आप इस वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखते रहिए और अपने भाई का चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो व्हाट्सएप के अंदर ऑटोमेटिकली डिलीट मैसेज को ऑन करने के लिए दोस्तों आपको पहले व्हाट्सएप ओपन करना होगा और व्हाट्सएप ओपन करने के बाद दोस्तों आपको जाना है उस चैट के अंदर आप जिस चैट में ऑटोमेटिकली डिलीट मैसेज को ऑन करके रखना चाहते हो। फिर दोस्तों आपको टैप करना होगा थ्री डॉट के ऊपर, देन आपको यहाँ पे मिल जाएगा Disappearing Messages, आप इस पर टैप कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैसेज टाइमर। तो यहाँ पे आपके फ़ोन में डेफिनेटली ऑफ सिलेक्ट होगा और ऑफ के अलावा आपको यहाँ पे और तीन ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। पहला है 24 आवर्स, उसके बाद 7 डेज, उसके बाद है 90 डेज। तो यहाँ पे आपको टाइम सिलेक्ट करना है कि मैसेज जो है वो कितने दिन के बाद डिलीट हो जाए। तो मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट ऑप्शन है 24 आवर्स। तो मैं यहाँ पे 24 आवर्स को सिलेक्ट करता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद अगर आपके सामने ओके या डन आ जाए तो आप डन या ओके कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक करके आ जाना है बाहर, और बाहर आने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एक मैसेज आ चुका है और उसकी प्रोफाइल पिक्चर की साइड में एक सिंबल देखने के लिए मिल रहा है। तो इस सिंबल का मतलब यह है दोस्तों कि हम इस चार्ट के अंदर Disappearing Message को ऑन करके रखा है। तो इसको ऑन करने से क्या होगा दोस्तों, हम जब भी इस चार्ट में बात करेंगे या जो भी मैसेज वगैरह करेंगे वो 24 आवर्स यानी 24 घंटे के बाद ऑटोमेटिकली सभी मैसेज जो है वो डिलीट हो जाएगा। और अगर इस तरह सेटिंग करने के बाद अपने व्हाट्सएप के अंदर मैसेज जो है वो ऑटोमेटिकली डिलीट नहीं होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आप लोगों को एक और सेटिंग दिखाऊंगा जिस सेटिंग करने के बाद अपने व्हाट्सएप के अंदर मैसेज जो है वो डेफिनेटली ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएगा। सो, यही था दोस्तों आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं मिलता हूँ किसी अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।